नमस्कार, मैं कृति अटवाल, Nanakmatta Public School की दसवीं की छात्रा। आज मैंने स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर एक कविता लिखी है, जो कि इस प्रकार है। बरसों बीत गए गुलामी में, दिखी नहीं कोई आस, ज्वालामुखी बने भारतीयों के मन में पनप रही थी स्वतंत्रता की आग। अठारह सौ सत्तावन में सिपाहियों ने छेड़ी जंग, असफल ही सही, पर था यह स्वतंत्रता का पहला कदम। यहीं खत्म हुआ ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन, ब्रिटिश क्वीन के हाथ आया भारत का प्रशासन। झेली भारतवर्ष ने असहनीय प्रताड़ना, पर फिर भी नहीं छोड़ा हक के लिए लड़ना। 1942 में फिर मुट्ठी बन खड़े हुए, करो या मरो का नारा लेकर डटे रहे। पूर्ण स्वराज की थी मांग, कम में मानने का नहीं था कोई चांस। कहीं हिंसा तो कहीं अहिंसा, कोने कोने में हुआ प्रयास। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ देश आज़ाद। जुनून था लोगों में आज़ादी का, आज़ादी भी खुश थी आज़ादी का माहौल देख। बीते दिन और भूल गए हम आज़ादी के मूल्य, करने लगे आज़ादी का इस्तेमाल दूसरे की आज़ादी का करने में हनन। कहीं फेक न्यूज़ की गुलामी तो कहीं भ्रष्ट सत्ता की, कहीं अंधविश्वास चरम पर तो कहीं ओछी मानसिकता, कहीं सवालों का अभाव तो कहीं आजाद भारत में आज़ाद लोग बन पड़े गुलाम। खैर, ज़रूरत है याद करना आज़ादी के असल मूल्य। बनाइए जश्न आज़ादी का, पर विचार ज़रूर कीजिए, यह वही आज़ादी है जो हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने चाही थी। ये वही भारत है जिसके लिए लाखों ने जान की बाजी लगाई थी। क्या अंग्रेज़ों से आज़ादी ही आज़ादी थी?
भारत हमको जान से प्यारा है, सबसे न्यारा गुलिस्तां हमारा है।